हेलो दोस्तों आज हम बात करेंगे अपने सूरज के बारे में दोस्तों हमारा सूरज प्रित्वी पर हर जीव का जीवन दाता है हमारे सूरज के बिना प्रित्वी पर किसी भी तरह की जीवन की कलपना करना संभो ही नहीं है यदि सूरज ही नहीं रहेगा तो पूरी पृत्वी अंधकार मैं हो जाएगी पूरी पृत्वी बर्फ के चादर से ढख जाएगी लेकिन लगबग साड़े चार अरब सालों से जलता आ रहा ये सूरज क्या हमेशा ऐसे ही जलता रहेगा या कभी उसका अंत भी होगा चलिए जानते हैं सूरी का जन्म आज से लगबग साड़े चार अरब वर्स पहले हुआ था हजारों प्रकास वर्स दूर फैला महाकाय मॉलेकुलर क्लाउड के एक बड़े हिस्से के ढह जाने से हमारे सौर मंडल की रचना हो पाई सूर्य और सूर्य मंडल के अस्तित्तों को एक्स गैस के बादल के एक हिस्से के ढह जाने से या बिखर जाने से उसका रौ मटीरियल उससे अलग हो गया धीरे धीरे उस गैस के बादल का कुछ हिस्सा गती और दबाओ की वजह से घूमना सुरू हुआ और धीरे धीरे गर्म होने लगा रफ्तार और घुमाओ की वजह से उस हुआ और हीलियम और हाइड्रोजन का बीच वाला भाग हमारे सूर्य के रूप में अस्तित्व में आया और उसके आसपास घूमने वाले मटीरियल से हमारे प्रित्वी जैसे रौकी प्लैनेट बने और कई छुद्र पिंड भी बने और इस तरह से हमारे सौर मंडल का जन्म हमारा सूर्य जीटू कैटेगरी का एक तारा है जो की आकास घंगा के 10 फीसदी तारों में से एक है जैसे हमारे प्रित्वी और अन्य ग्रह सूर्य की परिक्रमा करते हैं ठीक उसी प्रकार हमारा सूर्य अपने सारे ग्रहों के साथ आकास घंगा की परिक्रमा करता है हमारे स सूर्य का है जिसका व्यास 13,92,000 किलो मीटर का है सूर्य हमें देखने में भले ही इतना बड़ा नाल लगता हो लेकिन असल में सूरज प्रिथवी से लगभग 10 लाक कुना बड़ा है क्योंकि वह धरती से लगभग 14 करोण 96 लाक मतलब 15 करोण किलो मीटर दूर है इतने दूर से सूर्य के प्रिथवी पर पहुचने में सिर्फ 8.16 मिनट लग जाते हैं सूरज मुख्य रूप से हाइड्रोजन और हीलियम से बना हुआ एक गोला है सूरज की सतह का निर्माण हाइड्रोजन हीलियम सलफर और लोहा जैसे तत्तों से मिलकर बना है सूर्य के केंदर का ताप से होगा चार दसमीनलोग पांच अरब साल पहले जन्मा हमारा सूर्य हर सेकेंड लगभग 6 करोण 57 लाख टन हाइड्रोजन ब्रहमांड में विखेडता है उसमें से चार लाख टन हाइड्रोजन का हीलियम में रूपांतरण होता ही नहीं है बलकि हीलियम की बजाय उर्जा म में चार और फैल जाती है ऐसे ही सूर्य हर सेकेंड अपना पदार गुमा रहा है लेकिन ऐसा कब तक चलेगा तो इस प्रस्न का जवाब यह है कि यह प्रक्रिया लगभग 5 अरब साल तक चलेगा उसके बाद सूर्य के केंदर का हाइड्रोजन समाप्त हो जाएगा जिसके का ऐसे विक्सित होता है तब उसको रेट जाइंट कहते हैं हमारा सूर्य भी एक दिन ऐसे रेट जाइंट हो जाएगा सूर्य के आकार के इतने बढ़ने के कारण उसका व्यास इतना बढ़ जाएगा कि बुद्ध और सुक्र ग्रह को तो वह पहले ही निगल चुका होगा और अब आएगी हमारी प्रिथवी की बारी लेकिन तब तक प्रिथवी पर सूर्य की गर्मी के कारण सभी जीव जन्तूओं का ना सो चुका होगा और करोड़ों साल बाद सूर्य में अब हाइड्रोजन के बजाए हीलियम ही रह जाएगा और वह हीलियम अब कार्बन के रूप में रूपांतरित होना सुरू होगा धीरे धीरे उसके बाहर की परत चाल की तरह उखड़कर अंतरिच में बिखर जाएगी और अंत में एक गुठली जैसा आंतरिक भाग बचेगा वह भाग लगवग आज की प्रिथवी जितना ही होगा लेकिन उसकी गर्मी बहुत जादा होगी और इस तरह हमारे सूर्य को स्वेत वामन तारा या जिसको हम इंगलिस में वाइड डॉर्फ कहते हैं वैसा ही हमारा सूरज बन जाएगा और धीरे धीरे वह वाइड डॉर्फ सूर्य भी अपना उर्जा खोदेगा और अंत में बुझकर एक काले कोईले के समान हो जा हैं कई वाइड डॉर्फ तक का रूप ले चुके हैं और कई तारों का अंत हो चुका है लेकिन समय समय पर हमारे ब्रहाण में अनेकों तारों का जन्म हो रहा है और ऐसे ही ब्रहां में जन्म और अंत की प्रक्रिया चलती रहेगी तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और इससे जुड़े कुछ सवाल हों तो हमें कमेंट जरू करें मिलते हैं आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए बाइ करें आप से अगली वीडियो को सब्सक्राइब करें आप से लेगा हैं एक लिएए वीडियो करें तक की लिए यह भीडियो के लिए प्रोस्तों आप